अगले हम आगे बढ़ते हैं, बाट एवं माप प्रमाप अधिनियम 1976 यानी the standards of weight and measures act 1976। इसमें जब किसी वस्तु को तौलने के समय या उसकी क्वांटिटी में अगर डिफरेंस आता है तो वहाँ पे इस नियम को लागू किया जाता है। इसके बाद हम अगले आगे बढ़ते हैं। अगला जो हमारा अधिनियम है वह ट्रेडमार्क अधिनियम 1999। ये जो है trade and merchandise mark act 1958 के जगह पर लाया गया था। इसमें क्या होता है कि एक ट्रेडमार्क यूज़ किया जाता है और यहाँ पर जैसे कि ये अधिनियम के बारे में चर्चा मैंने पिछले चैप्टर में भी की थी कि ये क्यों यूज़ किया जाता है। आगे हम नौवें अधिनियम की ओर बढ़ते हैं जो कि है प्रतियोगिता अधिनियम 2002, द कंपटीशन एक्ट 2002। ये जो अधिनियम है वो एकाधिकार एवं व्यापारिक व्यवहार अधिनियम 1969 के स्थान पर लाया गया, क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया था कि शासन को ऐसा महसूस हो रहा था कि जो व्यवसायी हैं वो अपने बाज़ार में अपने मोनोपोली को बनाए रखने के लिए वो क्या कर रहे थे, अपनी प्रतियोगियों को कुछ हानियाँ पहुँचा रहे थे। तो इसे हम इस तरीके से भी कह सकते हैं कि व्यवसायियों द्वारा बाज़ार प्रतियोगिता में बाधा डालने वाली कार्यवाहियों के विरुद्ध उपभोक्ताओं को संरक्षण प्रदान करने के लिए इस एक्ट को लागू किया गया था। हम नेक्स्ट और अंतिम एक्ट की ओर चलते हैं। जो अंतिम हमारा एक्ट है वो है भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 1986। ये जो एक्ट होती है इसमें दो क्रियाएं संलग्न की जाती हैं। पहली क्रिया ये होती है कि यहाँ पर जो प्रोडक्ट है या जो उत्पाद है उसकी गुणवत्ता को प्रमापानुसार मापा जाता है और जब ये पाया जाता है कि उसकी जो क्वालिटी है स्टैंडर्ड्स के अनुसार सही है तो वहाँ पर बीआईएस स्कीम के अंतर्गत उस पर आईएसआई मार्क लगाया जाता है। जब किसी उत्पाद पर यह आईएसआई मार्क लगाया जाता है तो यह निश्चित किया जाता है कि वह उत्पाद उच्च क्वालिटी का है या उस जो उसकी जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। इसके बाद इसकी जो दूसरी क्रिया है वह यह है कि अगर कोई व्यक्ति या कोई उपभोक्ता इस आईएसआई मार्क वाले उत्पाद के अगेंस्ट में या उसके विरुद्ध में क्या करते हैं, कोर्ट में केस करते हैं या उसके विरुद्ध शिकायत करते हैं, तो इस स्थिति में क्या होता है, उन शिकायतों को सुनने के लिए शिकायत केंद्र खोले गए हैं और उनकी शिकायतों को दूर करने की कोशिश की जाती है। तो यहाँ पर जो है भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 1986 इस तरीके से कार्य करता है। बच्चों ये तो हुए अलग-अलग अधिनियम जिनका उपयोग करके एक कस्टमर या एक कंज्यूमर जो क्या होता है या एक उपभोक्ता जो है वो क्या कर सकता है, अपने आप को शोषण से बचा सकता है। आइए हम डिटेल में जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है उसको देखते हैं और उसके जानते हैं कि आखिर वो है क्या।
उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है 1986 में आया, लेकिन 1 जुलाई 1987 में यह पूरे देश में केवल जम्मू और कश्मीर को छोड़कर के पूरे देश में लागू कर दिया गया। इसमें जो है 1993 में और 2003 में कुछ संशोधन कार्य किए गए और ये जो है इसके बाद उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पूरे देश में लागू हो गया था। अब जैसे कि यहाँ पे मैंने एक उपभोक्ता संरक्षण परिषद की बात की थी, जो ये उपभोक्ता संरक्षण परिषद है वो केंद्र और राज्य में बनाए गए और इनका मुख्य कार्य यह था कि उपभोक्ता के संरक्षण को बढ़ावा देना, साथ-साथ उपभोक्ता को अपने आप को किस तरीके से शोषण से बचाया जा सके उसके लिए शिक्षित करना या उसकी शिक्षा देना। इसके लिए क्या किया गया, उपभोक्ता संरक्षण परिषद यानी इस तरह के काउंसिल की स्थापना को सामने लाया गया। इसमें क्या किया गया, शासकीय और अर्धशासकीय या गैर शासकीय व्यक्ति भी इसमें सम्मिलित किए गए जो कि इस काउंसिल के अंतर्गत कार्य करते हैं। अब हम इनकी कुछ विशेषताओं को देखते हैं कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत क्या विशेषताएं सम्मिलित की गई। जो पहला विशेषता है या जो पहली विशेषता है वो है मदों का फैलाव यानी कवरेज ऑफ आइटम्स। इनमें उन सभी वस्तुओं और सेवाओं को लिया गया जिसमें कि अगर कोई शोषित होता है तो उसके अगेंस्ट क्या होगा या उन समस्याओं को सुना जाएगा उपभोक्ता के। केवल उन वस्तुओं एवं सेवाओं को छोड़ा गया जो कि केंद्र शासन द्वारा कुछ विशेष जो है नियम और कानून के तहत मुक्त होती हैं। इसके बाद जो दूसरी इसकी विशेषता आती है वह विशेषता यह है कि क्षेत्र का फैलाव यानी कवरेज ऑफ सेक्टर। इसमें कौन-कौन से सेक्टर्स आते हैं, निजी आता है, उसके बाद जो है सार्वजनिक आते हैं और सहकारी आते हैं। तीसरा इसकी विशेषता यह है कि उपभोक्ता अधिकारों का समूह होता है, क्या ग्रुप ऑफ कंज्यूमर राइट्स। जैसे कि आप जानते हैं या आपने सुना होगा कि उपभोक्ता को कई तरीके के अधिकार प्राप्त हैं जो कि इस चैप्टर में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। इन शॉर्ट में बता देती हूँ, जैसे सूचना का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है, चयन का अधिकार है, सुरक्षा का अधिकार है, उपचार का अधिकार, ये सारे अधिकार जो है उपभोक्ता को प्राप्त है और इस इन जो अधिकारों के बारे में हम डिटेल में इस चैप्टर में बाद में पढ़ेंगे। आइए हम अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं जो कि कहती है सुरक्षा, सेफ्टी। किसे सेफ्टी देना? अगर कुछ आ, कोई वस्तुओं से या किन्हीं सेवाओं से या किसी भी व्यवसायिक इकाइयों से अगर उनको कुछ नुकसान पहुंच रहा है, किनको उपभोक्ताओं से, उपभोक्ताओं को, उन उपभोक्ताओं को उनसे सेफ्टी या सुरक्षा प्रदान करना कि उन्हें इस उन्हें किसी भी तरह की हानि ना हो, ये इस उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का कार्य है या इसकी विशेषता है।
इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो अगली विशेषता कहती है कि प्रावधानों की क्षतिपूरक प्रकृति। अब इसमें क्या है कि जैसे कि सेफ्टी देना या सुरक्षा प्रदान करना इसकी एक मुख्य विशेषता या कार्य मान सकते हैं, लेकिन इसके अलावा उपभोक्ता जो है जो क्षतिपूर्ति के लिए भी एप्लीकेबल है या उसके लिए वो अप्लाई कर सकता है और कुछ एक्स्ट्रा उसको मदद चाहिए या उसका कुछ नुकसान हो रहा है, उसकी क्षतिपूर्ति अगर वो चाहता है, कंपनसेशन हम कह सकते हैं, अगर वो चाहता है तो वह इस अधिनियम के अंतर्गत उसको प्राप्त हो सकता है। तो अगर कोई उपभोक्ता चाहता है तो इस तरीके के लाभ वो इस अधिनियम के अंतर्गत प्राप्त कर सकता है। जो छठवां हमारा विशेषता है वह है तीन स्तरीय शिकायत तंत्र। जैसे कि मैंने आपको बताया था three tier grievance redressal machinery. इसमें जैसे कि मैंने आपको बताए थे तीन तंत्र तैयार किए गए थे जिसमें न्यायालय तैयार किए गए थे। यहाँ पर ये न्यायालय जो है उपभोक्ताओं को शोषण से बचाने के लिए और लाभ अर्जित करने के लिए तैयार किए गए थे। ये तीन जो शिकायत तंत्र थे वो कुछ इस प्रकार थे। पहला था जिला स्तरीय, वो जिला फोरम था, राज्य स्तरीय था वो राज्य आयोग था, और तीसरा था राष्ट्र स्तरीय, वो राष्ट्रीय आयोग था। इसके बाद हम सातवें बिंदु की ओर या सातवीं विशेषता की ओर चलते हैं तो उसके अनुसार उपभोक्ता संरक्षण परिषद, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल का विशेष कार्य यही था कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन को बढ़ावा देना, साथ ही साथ उनको शिक्षा प्रदान करना कि वो अपने आप को शोषण से किस तरह से बचा सकें। उसके बाद अंतिम जो इसकी विशेषता है यह है समयबद्ध निवारण यानी टाइम बाउंड रिड्रेसल। इसमें क्या होता है, किसी भी शिकायत को लेकर के एक निश्चित समय अवधि में उसकी अर्थात उपभोक्ता की शिकायतों का निवारण कर दिया जाता है और उनकी शिकायतों के लिए हल प्रदान कर दिया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से जो हमने है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को डिटेल में जाना है और उनकी विशेषताओं को जाना है। आइए अब हम उपभोक्ता संरक्षण नियम को और अच्छे तरीके से जानते हैं। आइए अब हम उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के कुछ मुख्य प्रावधानों की ओर चलते हैं, यानी main provisions of customer protection act. इसमें जो पहला प्रावधान है या पहला देखते हैं उपभोक्ता का अर्थ। जैसे कि हम जानते हैं कि मीनिंग ऑफ कंज्यूमर क्या है, वे लोग जो गुड्स एंड सर्विसेज यानी वस्तु एवं सेवाओं का क्रय करते हैं एवं उनका उपभोग करते हैं, वो लोग क्या हुए, कस्टमर हुए। लेकिन उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अनुसार हम देखेंगे कि कंज्यूमर का अर्थ क्या है या उपभोक्ता कौन होते हैं। उनके अनुसार वे व्यक्ति जो प्रतिफल के बदले वस्तुएं क्रय करते हैं अथवा सेवाएं क्रियाएं कर लेते हैं। इसके अलावा वह क्रेता की स्वीकृति से वस्तुओं का उपयोग करते हैं।
वह उस अन्य व्यक्ति की स्वीकृति से सेवाओं का उपयोग करते हैं जिसके द्वारा उन्हें किराए पर लिया जाता है। और अंतिम वे लोग उपभोक्ता कहलाते हैं जो क्रय की गई वस्तुओं अथवा किराए पर ली गई सेवाओं का उपयोग केवल स्वरोजगार के लिए या अपनी जीविका को अर्जित करने के लिए करते हैं। तो ये जो चार हमने बिंदु देखे, ये हैं उपभोक्ता के अर्थ किसके अनुसार? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अनुसार। अब हम आगे देखेंगे कि शिकायतें कौन-कौन दर्ज करा सकता है। तो स्वयं उपभोक्ता, एक उपभोक्ता शिकायतें दर्ज करा सकता है और कोई भी मान्यता प्राप्त उपभोक्ता शिकायत दर्ज करा सकता है। इसके अलावा केंद्रीय सरकार दर्ज करा सकते हैं, राज्य सरकार या मृत उपभोक्ता का जो कानूनी अधिकारी जो अथवा प्रतिनिधि होगा वह अपने क्या करा सकता है, वह अपनी शिकायत को दर्ज करा सकता है। फिर हम शिकायत के आधार देखेंगे कि किस बेसिस पे या कौन से ग्राउंड्स पे कंप्लेंट्स किए जा सकते हैं। तो पहला अगर हम शिकायत का आधार देखें तो अनुचित या प्रतिबंधित व्यापार व्यवहार यानी अनफेयर रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस, मतलब कोई भी व्यवहार या व्यापार क्रय विक्रय करना जिसमें कि गलत तरीके से व्यापार किया जाए, इसमें ये सम्मिलित होते हैं। अब सबसे बड़ी जानकारी लेना ज़रूरी ये है कि ये अनुचित व्यापार और ये प्रतिबंधित व्यापार क्या होता है। आइए हम इसे अलग-अलग करके देखते हैं कि अनुचित व्यापार क्या होता है या प्रतिबंधित व्यापार क्या होता है। तो पहले देखेंगे हम अनुचित व्यापार व्यवहार। अनुचित व्यापार व्यवहार में क्या होता है कि ज़्यादा लाभ अर्जन करने के लिए जब कोई व्यावसायिक इकाइयाँ या व्यवसायी क्या करते हैं, त्रुटिपूर्ण तरीके से अपने व्यापार का व्यवहार करते हैं और जो उपभोक्ता है उनका शोषण करते हैं, तो वहाँ पर आता है अनुचित व्यापार व्यवहार। अगर इन्हें कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझें तो वो कुछ इस प्रकार हैं कि वस्तुओं एवं सेवाओं के बारे में गलत जानकारी देना या फिर गिफ्ट स्कीम जारी करना जिसके अंतर्गत उसकी जो कॉस्ट है ऑलरेडी क्या कर ली गई है, जोड़ ली गई है, या फिर जो उत्पाद बेचा जा रहा है उसकी क्वालिटी में कमी आ गई है। इसके बाद निर्धारित प्रमापों का पालन न करना, मतलब जो स्टैंडर्ड्स तय किए गए थे किसी प्रोडक्ट या सर्विस को लेकर के कि वो इस तरीके से बनाए जाएंगे या उसका स्टैंडर्ड ये होगा, वो वह स्टैंडर्ड का ना होकर के उसकी क्वांटिटी या क्वालिटी में डिग्रेडेशन होगा या कमी आ जाएगी। इसके अलावा जमाखोरी करना, होर्डिंग जो मैंने बताया था कि जमाखोरी करना, व्यवसायी के पास उत्पाद तो है लेकिन वो आगे लाभ कमाने की इच्छा रखता है, तो इसलिए वह ये त्रुटिपूर्ण व्यवहार कर रहा है कि इस समय वह अपने उपभोक्ता को क्या कर रहा है, वो उत्पाद उपलब्ध नहीं करा रहा है, बल्कि वो उस समय का इंतज़ार कर रहा है जब मार्केट में, बाज़ार में उस वस्तु की कमी हो जाएगी और वो बढ़ती हुई कीमतों पर उस उत्पाद को अपने उपभोक्ताओं को बेचेगा। तो ये इस तरह के जो कुछ उदाहरण हैं जो अनुचित व्यापार व्यवहार में आते हैं या उसके अंतर्गत लिए जाते हैं। अब हम जानेंगे कि जो प्रतिबंधित व्यापार व्यवहार क्या होते हैं, यानी रिस्ट्रिक्टिव जो ट्रेड प्रैक्टिसेस क्या होते हैं। इसमें क्या होता है कि वे व्यवहार जो कि गलत तरीके से किए जाते हैं या जो कि रिस्ट्रिक्टिव है, जिनको रोका जाना चाहिए, जो प्रतिबंधित हैं, ऐसे व्यापार किए जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर गैस का कनेक्शन तभी मिलेगा जब उसके साथ चूल्हा खरीदा जाएगा, या फिर आपको अगर कोई कार खरीदने हैं तो वो कार आपको तभी बे, बे, बेची जाएगी जब उसके साथ साथ आप कोई बीमा पॉलिसी भी लेंगे। तो इस तरह के जो ट्रेड प्रैक्टिसेस हैं या व्यापार व्यवहार हैं वो किसमें आते हैं, प्रतिबंधित व्यापार व्यवहार में या उसके अंतर्गत आते हैं। आगे हम देखें कि जो नेक्स्ट इसका जो है वो है दोषयुक्त वस्तु यानी डिफेक्टिव गुड्स के बारे में देखेंगे हम। जो डिफेक्टिव गुड्स होते हैं वो कौन से होते हैं, जैसे कि उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, जो स्टैंडर्ड्स तय किए गए हैं वो उस अनुसार नहीं है, या जो पैकिंग में जो मटेरियल्स उसमें इंक्लूडेड हैं वो सारी चीज़ें उसमें इंक्लूडेड नहीं हैं। मान लीजिए कोई प्रोडक्ट आप ख़रीद रहे हैं, वह उसकी समयावधि मैन्युफैक्चरिंग डेट के अलावा जो एक डेट दी रहती है जिसके अंतर्गत कि 24 जो है मंथ्स के पहले उनको यूज़ करना है, वो अवधि ख़त्म हो चुकी है। ये सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होती है या इनके अंतर्गत आती हैं और वह डिफेक्टिव गुड्स के अंतर्गत आती हैं। अब हम देखेंगे सेवाओं में न्यूनता। अब सेवाओं में न्यूनता कैसे, अगर कोई बैंक लोन देने के लिए समय लगा रही है या अगर कोई बीमा है, कंपनी है, वो बी, बीमा पर जो दावे होते हैं या क्लेम्स आते हैं उनको बताने के लिए समय लगा रहे हैं, या अगर कोई बिजली या टेलीफोन के जो बिल्स हैं वो बढ़ के आ रहे हैं, तो ये जो सारी जो उदाहरण हैं ये किसको लेते हैं, किसके अंतर्गत आते हैं, सेवाओं की न्यूनता के अंतर्गत आते हैं। अगले हम आगे बढ़ेंगे तो देखते हैं कि अधिक कीमत लेना, अधिक कीमत लेना यानी एक्सेस चार्जिंग ऑफ प्राइस, किसी भी वस्तु पर उसकी कीमत से ज़्यादा कीमत लेना, वो किस में आती है, अधिक कीमत। ये जमाखोरी करेंगे तब होगा, कालाबाजारी करेंगे तब होगा, इस तरह की चीज़ों को रोकना बहुत ज़रूरी है। फिर हमारा जो अंतिम आता है वो है जोखिमपूर्ण वस्तुओं की पूर्ति, यानी सप्लाई ऑफ हैजार्ड्स गुड्स। अब यहाँ पे जो जोखिमपूर्ण वस्तुएं कौन-कौन से हो सकती है, उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं प्रेशर कुकर, बिजली के यंत्र और कुकिंग गैस, माइक्रोवेव ओवन, ये सारी चीज़ें जो हैं ये जोखिमपूर्ण वस्तुएं हैं। अब इनकी पूर्ति अगर प्रॉपर तरीके से नहीं होगी और उसमें कुछ समस्याएं उत्पन्न होगी और सर्विस प्रॉपर नहीं मिलेगी, तो यहाँ पर ये जोखिमपूर्ण वस्तुओं की पूर्ति या उनकी सप्लाई में समस्या उत्पन्न होगी। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या देखा कि शिकायतों के आधार क्या है या कौन-कौन से ग्राउंड्स के बेसिस पे कोई भी कस्टमर शिकायत कर सकता है। आगे हम इसके देखते हैं कि और कौन से जो अधिनियम है इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं, आगे हम डिटेल में देखते हैं।